बहुत पहले एक गाना सुना था, सीने में जलन, आखों में तुफान सा क्यों है, इस शेहर में हर शक्स परिशान सा क्यों है, पर अब जहां भी देखता हूँ, वहां कुछ परशानी से ही दिखती है, गबराट से दिखती है, सब डरे डरे से, छुपे से एक दूसरे को देख रहते हैं, यह कहा जाता था कि छूना एक इलाज की तरह होता है, इसे बहुत परिशानियां और कष्ट खत्म हो जाते हैं, लोगों को विश्वास और सांतना मिलती हैं, पर अब किसी के पास आना ही डराता है, कहीं यह करोना केरियर तो नहीं, पिच्चरों में देखा करते थे कि प्रलय आ गई, दुनिया बदल गई, पिच्चर खत्म होने के बाद यह सोचते थे कि कितनी खतरनाक पिच्चर थी, शुकर है, यह सच नहीं था, पर आपका सच उस पिच्चर से भी ज्यादा भयानक है, पिचले साल तक लोगों को अपना भविश्य अंधकार में दिखा था, 2021 में तो वर्तमान भी बचाना भारी पड़ रहा है, मैं छटों पर अंधेरों में लोगों को घूमते हुए देखता हूँ, धीरे धीरे से चलते हुए वे किसी खयाल में ढूबे रहते हैं, अब तो भूद का भविश्य वर्तमान सब एक से साही दिखता है, लंबी लंबी लाइने सिर्फ अपना टेस्ट कराने के लिए ही लगी हुई है, हर किसी के घर में पड़ोस में कोई न कोई बिमार है, पहले अपने घर के परशानिया कम हो जाती थी दूसरों की खुशियों को देखका, अवे खुशियां दिखाई नहीं पड़ती, किसी के जाने की खबर सबसे ज़्यादा कश्कारी होती है, लेकिन अवे रोज ही सुनने को मिलती है, कितना भी इन सब को इग्नोर करने की कोशिश करें होता नहीं, अच्चे, एक लंबे समय से घरों में बैट कर अपना बच्चपन खोज रहे हैं, बड़े लोग बताते हैं कहानियां अपने स्कूल जाने की, खेलने की, कक्षा में बैट कर पढ़ाई करने की, शैतानियों की और इम्ताहनों के सच्चे आनल्द की, बच्चे इन कहानियों को राजा रानियों की कहानियों के तरह सुनते हैं, एक समय एक राजा की तीन रानियां और साथ बच्चे थे, और वे बहुत खुश थे, लोग कहते हैं पॉजिटिव रहो, लेकिन यह पॉजिटिव शब से ही डर लगने लगा है किसी के साथ भी अगर पॉजिटिव जोड़ता है तो लोग भाकर दूर खड़े हो जाते हैं जैसे कि कोई भूत देख लिया हो किसी बिमार व्यक्ति को मदद की जुरत होती है और अब पूरा परिवार भी बिमार होने के बाद भी किसी से मदद की उमीद नहीं करता उन्हें सब कुछ अपने आप ही करना है और ये कहानी सिर्फ एक या दो की नहीं सब की है इस वाइरस ने दुनिया ही बदल दी लोगों के काम करने का ढग, सोचने का नजरिया और जीने के तरीके बदल गए इसी ने कहा था कि पैसा जान नहीं बचा सकता इस बात का मतलब आप समझा रहा है मैंने कई लोगों को कहते हुए सुना है कि अब इस तुफान से लाड़े नहीं होती हारने का मन करता है लेकिन यह बात भी समझने जरूरी है कि तुफान भी हारता है, ठकता है और जल्दी वह रुकेगा और हमारे सामने सर जुकाएगा बस कुछ समय और इसे समालना है सिर्फ अपने आपको ही नहीं अपने पूरे परिवार को और दूसरे लोग जो टूटे हुए हैं हारे हुए हैं आप ये करें और आपकी सरवत्तम लीडर्शिप ट्रेनिंग पूरी हो गए और आप एक लीडर बन गए ये पहली बार नहीं है कि इंसानों को परिशानिया जहिलनी पड़ी है इसे पहली भी कई बार कई मिश्किलों से हम लोग भेतर और मजबूत होकर बहार निकले हैं इन लड़ाईयों में हमने बहुत कुछ खोया लेकिन उसके बाद उससे कई गुना बनाया वैसर कारे तो अभी बाकी है बहुत कम लोगों को ऐसे मौके मिलते हैं कि जब भे अपने आपको पहचान सके हैं अपनी ताकत, अपनी असली शक्तियों को अपने अंदर से निकाल सके हैं हम सब को यह मौका मिला है इस कहावत को आजमाने का यह जानने का कि यह कितनी सच है यह कहा जाता है कि एक पत्थर मजबूत बार बार टूटने और जुडने से ही बनता है आज आप सब पहले से भी कहीं ज़्यादा मजबूत है लेकिन थोड़ा और मजबूत होना बाकी है यह बात जरूर है कि अंधेरे आपको अंधकार में ले जाना चाहेंगे लेकिन आपकी इच्छा शक्ती उसे उजाले में बदल सकती है अब चाहें जो भी हो पूरी मजबूती के साथ इस तुफान के सामने खड़े रही है और आने वाले समय के अंदर विजय आपके साथ खड़ी होगी हमेशा से ही ऐसा होता आया है और इस बार भी ऐसा होता